श्री गणेशाय नमः। नमस्कार दोस्तों, ये राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है। चंद्रमा मन का कारक है। हमारे मन में जो भी उतार चढ़ाव आते हैं वो चंद्रमा की स्थिति लेकर आती है। इसलिए चंद्रमा की पोजीशन हमारे रोज के जीवन को प्रभावित करती है और उसके अकॉर्डिंग हमारा दिन अच्छा या बुरा जाता है। तो आइए जानते हैं इस दिन चंद्रमा आपके लिए किस तरह के परिणाम ला रहे हैं, आपका राशिफल इस दिन कैसा रहेगा। दोस्तों, इस दिन चंद्रमा आपकी कुंडली में पंचम भाव में गोचर करेंगे, जिसके कारण इस समय में आपको अचानक से धन लाभ हो सकता है। गुप्त धन की प्राप्ति भी हो सकती है। इस दिन आप पर धन की वर्षा होने की पूरी संभावना रहेगी। इस समय पर चंद्रमा लाभ स्थान पर दृष्टि डाल रहे हैं, उस वजह से हर काम में मुनाफा होता नजर आ रहा है। इस समय में व्यापारी काफी व्यस्त रहेंगे। ऊंचाइयों को छूने का मौका इस समय में आपको मिल सकता है। इस समय में नौकरी करने वाले लोग नाम और पैसा दोनों कमाएंगे। दोस्तों, अपने जीवन की या फिर किसी भी कार्य से जुड़ी कोई प्लानिंग आपको करनी है तो ये समय आपके लिए बेहतरीन है। जी हाँ, इस समय का लाभ जरूर उठाएं। इस समय में किसी भी चीज से जुड़ी प्लानिंग जरूर करें। इस समय में मैरिड लाइफ में मधुरता आएगी, प्यार और आनंद भरा माहौल रहेगा। लव रिलेशनशिप के लिए भी दिन बहुत बढ़िया साबित होगा। चंद्रमा के पंचम भाव में होने से जो लोग सिंगल है उन्हें अच्छे और नए रिश्ते बनाने में कामयाबी मिलेगी। नया पार्टनर आपको इस समय में मिल सकता है। अगर इस समय में स्टूडेंट्स की बात करें तो चंद्रमा काफी अच्छी पोजीशन में है। चंद्रमा स्टूडेंट्स पर कृपा बरसा रहे हैं। आज आपका मन शांत रहेगा, पढ़ाई में अच्छे से कंसंट्रेट कर पाओगे। इस समय में अगर कोई एग्जाम आती है तो आप उसे अच्छे से क्लियर कर पाओगे। दिन आपके लिए शुभ रहेगा, इसका फायदा जरूर उठाएं। इस समय में अगर आपके स्वास्थ्य की बात करें, सेहत की बात करें तो इस समय में आपकी सेहत बहुत बढ़िया रहेगी। इस समय में आप काफी एनर्जेटिक रहोगे, स्वस्थ और मस्त रहोगे। दोस्तों, सुबह टहलने जरूर जाएं। सुबह का टहलना हमारे स्वास्थ्य के लिए काफी फायदेमंद होता है। साथ ही अपने खान-पान पर नियंत्रण रखें। आप स्वस्थ रहे और आपके अपनों को भी स्वस्थ रखें। इस दिन आप लाल रंग का इस्तेमाल करते हैं तो आपके लिए शुभ रहेगा और एक नंबर इस दिन आपके लिए लकी साबित हो सकता है। दोस्तों, ये राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है, लेकिन कभी-कभी हमारी पर्सनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजीशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशिफल परिणाम में बदलाव दिख सकता है। इसलिए राशिफल को एक मार्गदर्शन के तौर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा।